नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूं, बिहार में 3645 पदों पर नई बहाली होने वाली है। प्रदेश में स्वास्थ्य विभागों में और साथ ही साथ विधि विभागों में यह अलग अलग पदों पर मंजूरी दी गई है। जो 3645 पद हैं, यह कल ही कैबिनेट फैसला में इसकी मंजूरी दे दी गई है। इसमें आपको बता दें कि स्वास्थ्य विभाग में दो हज़ार छः सौ उनतालीस पद हैं और विधि विभाग में पटना हाई कोर्ट में 1040 पदों पर बहाली होगी। पटना हाई कोर्ट में आपको बता दें कि चालक, लाइब्रेरियन और आंसू लिपिक का बहाली होगा। और साथ ही साथ आपको बता दें कि स्वास्थ्य विभाग में दो हज़ार छः सौ उनतालीस जो पद हैं, इसमें आपको इसमें अलग अलग पद जो हैं ये अलग अलग कैटेगरी में बिहार में जितने भी नए मेडिकल कॉलेज की स्थापना हुई है उसमें है। तो आइए जान लेते हैं एक एक करके कि कौन से पद जो है सृजित किए गए हैं और कौन कौन से छात्र इसमें आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे चैनल के माध्यम से जो भी नई वीडियो हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आपको बता दें कि कैबिनेट फैसला में नए मेडिकल कॉलेजों के लिए यह पदों का सृजन किया गया है, जिसमें आपको बता दें कि मेडिकल कॉलेजों में दो हज़ार छः सौ उनहत्तर जो होगा इसमें डॉक्टर और कर्मी की नियुक्ति होगी। यह किन किन क्षेत्रों में होगी तो आपको बता दें कि राज्य में तीन नए मेडिकल कॉलेज हैं जो उसमें दो हज़ार छः सौ उनहत्तर पद नियुक्त होंगे, जिसमें आपको बता दें कि पावापुरी और बेतिया में मेडिकल कॉलेजों में डॉक्टर और पारा मेडिकल कर्मियों के लिए पाँच सौ उनतालीस पदों पर नियुक्ति होगी। दोनों मेडिकल कॉलेजों में पाँच सौ उनतालीस उनतालीस पदों पर बेतिया और पावापुरी में। साथ ही साथ आपको बता दें कि बारह सौ पैंतीस पारा मेडिकल कर्मियों की नियुक्ति होगी इसमें। और आपको बता दें कि जननायक कर्पूरी ठाकुर जो मेडिकल कॉलेज है मधेपुरा में, उसमें भी तीन सौ छप्पन पदों का मंजूरी दिया गया है मधेपुरा में। तो यह टोटल पोस्ट जो है दो हज़ार छः सौ उनहत्तर होंगे, जिसमें क्या होगा तो डॉक्टर और कर्मी पारा मेडिकल के जरिए इसमें बहाली होगी, अलग अलग पदों पर है। साथ ही साथ आपको बता दें कि पटना हाई कोर्ट पर जो दस सौ चालीस पद की बहाली होगी पटना हाई कोर्ट में, इसमें कौन कौन से पद हैं तो आपको बता दें कि पटना हाई कोर्ट में जो पद सृजित किए गए हैं इसमें फोर्थ ग्रेड के कर्मचारियों के लिए सात सौ बीस है और लिपिक के लिए दो सौ नौ है, चालक सहित इसमें अलग अलग पद हैं। साथ ही साथ इसमें लाइब्रेरियन के छब्बीस पद हैं और विधि सहायक के इकसठ इसमें पदों का सृजन किया गया है। इसमें जो विधि सहायक का पद है वो संविदा विधि पर होगा, इसमें संविदा आधारित है, जिसका पद जो है इकसठ है। और अलग अलग जो पद हैं जिसमें आपको आंसू लिपिक है, इसमें आपको टाइपिंग चाहिए, जिसमें आंसू लिपिक का दो सौ नौ पद है। आंसू लिपिक के लिए आपको बता दें कि इसमें आपको इसमें आपका जो फॉर्म भरने के लिए इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगा, इसमें आपको हिंदी टाइपिंग अवश्य होना चाहिए। हिंदी टाइपिंग आपको 30 या 25 इसमें मांग सकता है, इंग्लिश टाइपिंग भी होना चाहिए। तो ये इंटर स्तर पर होगा और जितने भी फोर्थ ग्रेड के होंगे ये सभी मैट्रिक या इंटर स्तर पे हो सकते हैं। तो यह दस सौ चालीस पद जो है हाई कोर्ट में नया बहाली होने वाला है और साथ ही साथ जो मेडिकल के क्षेत्र में होने वाला है दो सौ दो हज़ार छः सौ उनहत्तर पद, ये तीन मेडिकल कॉलेजों में होगा। तो इसका जल्द ही नोटिफिकेशन निकलेगा और आचार संहिता लागू होने से पहले इसका नोटिफिकेशन निकल जाएगा। तो ये जितने भी पद हैं कल ही मंजूरी दिया गया है। चुनाव की दृष्टि से पहले ये सभी वैकेंसी निकाले जा रही हैं, पहले से इसको रोक के रखा गया था। तो अगर आप इस पदों के योग्य हैं तो इसमें अवश्य आवेदन करें, क्योंकि ये जितने भी नए पद हैं इसका जल्द ही बहाली शुरू हो जाएगा। और जो पटना हाई कोर्ट का ज्ञापन है तो इसका भी प्रक्रिया भी जल्द ही शुरू किया जाएगा, इसका भी नोटिफिकेशन जल्द आएगा, जिसमें दस सौ चालीस पदों की मंजूरी दिया गया है। तो इसमें इंटर और मैट्रिक दोनों स्तर पे पद हैं, जो ग्रुप डी लेवल के हैं उसमें 720 पद हैं जो मैट्रिक के स्तर पर होगा। तो जितने भी पद है उसका नोटिफिकेशन जल्द ही आएगा। तो हमें उम्मीद है कि आपको सभी बातें पता चल गई होंगी। साथ ही एक बात और आपको बता दूं कि जो विद्यार्थी प्राइमरी टीचर भर्ती की नियुक्ति में फॉर्म के लिए आवेदन किए थे उनके लिए एक अच्छी खबर है। इसमें आपको बता दें कि पटना हाई कोर्ट ने प्राथमिक शिक्षक नियोजन का जो प्रक्रिया चल रहा था उसमें नियुक्ति से जो प्रक्रिया है उस पर रोक लगा दिया है। फिलहाल चौरानवे हजार जो छात्रों की इसमें डिमांड थी, जिसमें सीटेट दिसंबर को भी इसमें शामिल किया जाना है। इसमें आपको बता दें कि चौरानवे हजार जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है शिक्षकों की, इस पर हाई कोर्ट ने रोक लगा दिया था और इस पर फिर जो है रोक लगा दिया है। अगली सुनवाई 21 सितंबर तक राज्य सरकार को हाई कोर्ट ने चेतावनी दी है कि आप हलफनामा दायर करें और यह विज्ञापन निकालने के बाद इसमें आपने जो नियम में नियम जो चेंज किए हैं विज्ञापन निकालने के बाद, उसमें हाई कोर्ट को इसमें आप सूचित नहीं किए हैं और इसमें जो नियम आपने अलग से बदलाव किया है इसका आप ज्ञापन सौंपे। और अगला जो है सुनवाई आपको बता दें 21 सितंबर को होगी और इसमें चौरानवे हजार जो भर्ती प्रक्रिया है इसमें अब फिर जो है आगे बाधा उत्पन्न हो रही है। अब 21 सितंबर के बाद जो है इसमें सुनवाई होगा कि क्या इसमें आगे जो सीटेट दिसंबर किए हैं वे इसमें अप्लाई करेंगे या नहीं, तो उनके लिए अब फिर से बाधा बन गया है। आगे जो है चुनाव भी होने वाला है, तो क्या यह फैसला आगे होगा या नहीं होगा। मिलते हैं अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और जो दोस्त चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।